चंडीगढ़ में आज फिर विधायक दल की होगी बैठक। कौन होगा पंजाब का अगला सी एम? नए सी एम का फैसला करेंगी सोनिया गांधी। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने सिद्धू को देश के लिए खतरा बताया, कहा उनकी पाकिस्तान पी एम इमरान खान और जनरल बाजवा से है दोस्ती। यू पी में चुनाव से पहले अपने साढ़े चार साल के कामकाज का ब्यौरा पेश करेगी आज योगी सरकार। दोपहर एक बजे मंत्रियों की जिलों में होगी प्रेस कॉन्फ्रेंस। देश में पिछले चौबीस घंटों में कोरोना के पैंतीस हजार छह सौ बयासी नए मामले आए सामने, दो सौ इक्यासी लोगों की गई जान। नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। खबरों का रुख कर लेते हैं। uttar pradesh विधानसभा चुनाव में जीत हासिल करने के लिए सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी ने पूरी तरह से कमर कस ली है। रविवार यानी कि आज बी जे पी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सरकार के साढ़े चार साल के कार्यकाल का रिपोर्ट कार्ड पेश करेगी। बता दें, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के अलावा पार्टी के कई बड़े नेता मौजूद रहेंगे। इसके लिए सरकार और संगठन के स्तर पर बड़े पैमाने पर तैयारी की गई है। जानकारी के मुताबिक यू पी की योगी सरकार के साढ़े चार साल के कार्यकाल का रिपोर्ट कार्ड पेश करने के लिए आयोजित होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में बी जे पी के केंद्रीय मंत्री, सांसद, विधायक और पार्टी के वरिष्ठ पद अधिकारी मौजूद रहेंगे। इसके लिए पार्टी की ओर से कई बड़े मंत्री और नेताओं को आमंत्रित किया गया है। खबर ये भी है कि अगर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लखनऊ में नहीं होंगे तो सांसद महेश शर्मा नोएडा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। वहीं सांसद वरुण गांधी को पीलीभीत में सरकार के फैसलों को बताने की जिम्मेदारी सौंपी गई है, जबकि राज्यसभा सांसद जफर इस्लाम मुरादाबाद में पत्रकारों से रूबरू होंगे तो वहीं साक्षी महाराज उन्नाव में सरकार की उपलब्धियां बताएंगे। ऐसे में केंद्रीय राज्य मंत्री एस पी सिंह बघेल आगरा में लोगों से रूबरू होंगे और केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान मुजफ्फरनगर में संवाद करेंगे। यानी कि आज योगी सरकार अपने साढ़े चार साल का रिपोर्ट कार्ड पेश करने जा रही है और ऐसे में कई मंत्री जो हैं और सांसद मौजूद रहेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी तरफ से आज की जाएगी सरकार की तरफ से। हालांकि अगर योगी आदित्यनाथ लखनऊ नहीं पहुंचेंगे तो ऐसे में कई और सांसदों को जिम्मेदारी दी गई है जो अपने अपने इलाकों में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जनता तक योगी सरकार के कामकाज को पहुंचाएंगे।
तो बता दें, आज योगी सरकार के साढ़े चार साल पूरे होने पर यह रिपोर्ट कार्ड पेश किया जाएगा। जनता को सीधे तौर पर बताया जाएगा कि साढ़े चार साल में योगी सरकार ने क्या कामकाज किया है, किस तरह से जनता को क्या क्या सुविधाएं दी हैं, वो सभी चीजें आज रिपोर्ट कार्ड के तौर पर जनता के सामने रखी जाएंगी। अलग अलग जिलों में प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी और ऐसे में अगर योगी आदित्यनाथ आज लखनऊ में नहीं पहुंचेंगे तो कई और जिलों में अलग अलग जगहों पर कई और सांसदों को जिम्मेदारी दी गई है, वो अपने अपनी जगह पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, पत्रकारों से रूबरू होंगे, मुखातिब होंगे, बातचीत करेंगे और उनके सामने पत्रकारों के माध्यम से जनता के सामने अपने कामकाज का ब्यौरा पेश करेंगे, रिपोर्ट कार्ड पेश करेंगे और जनता तक बताएंगे कि किस तरह से उन्होंने चार साढ़े चार साल में क्या कुछ काम किया है, जनता के लिए क्या कुछ किया है और आगे आने वाले विधानसभा चुनाव में किस तरह से योगी सरकार काम करने वाली है। ये तमाम जानकारी जो है वो जनता तक पहुंचाई जाएगी। हालांकि अब देखिए, विधानसभा चुनाव बेहद नजदीक है। अगले साल के शुरुआत में ही यूपी समेत कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में अब उससे कुछ महीने पहले योगी सरकार का रिपोर्ट कार्ड पेश होने वाला है, तो काफी महत्वपूर्ण इसे माना जा रहा है। वो इसलिए क्योंकि आज साढ़े चार साल का रिपोर्ट कार्ड योगी सरकार पेश करने वाली है। साढ़े चार साल में क्या कुछ कामकाज सरकार ने किया है, इसका पूरा ब्यौरा सरकार जनता के सामने रखने वाली है। चलिए ज्यादा जानकारी के साथ लखनऊ से हमारी ब्यूरो चीफ रूबी सिद्दीकी हमारे साथ जुड़ चुकी है। रूबी, आज साढ़े चार साल का योगी सरकार रिपोर्ट कार्ड पेश करने वाली है, क्या कुछ और अपडेट है?
पारुल, आज साढ़े चार साल इनके कंप्लीट हो चुके हैं और इसको लेकर लखनऊ के लोक भवन में ग्यारह बजे से प्रोग्राम स्टार्ट होने वाला है और कुछ देर में ही वो सारे इनके साथ जो मिनिस्टर होंगे, विधायक होंगे, सब साथ ही साथ यहाँ पे लोक भवन में एक पूरा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया है, जिसमें साढ़े चार साल में उन्होंने क्या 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 काम किए हैं, क्या क्या उपलब्धियां रही, किन योजनाओं को उन्होंने पूरा किया है और किन योजनाओं को अभी बाकी है, यानी कि समय कम बचा हुआ है, उन समय को देखते हुए अपनी योजनाओं को जनता तक कैसे पहुंचाना है।
जी। जी
कुछ देर में ही बस सी एम पहुंचने वाले हैं और प्रोग्राम शुरू होने वाला है। साथ ही साथ पूरा मंत्रिमंडल होगा और साढ़े चार साल की जो भी उपलब्धियां होंगी उसकी पूरे तारीफों के जो पुल होंगे वो देखने को मिलेंगे। खास तौर से इन्होंने इंतजाम इसी बात को लेकर किया, आज संडे का दिन है और इस, इसका खास ख्याल रखा गया कि ज्यादा से ज्यादा लोग पहुंचे और लोक भवन में रात से ही तैयारियां शुरू हो चुकी थी क्योंकि एक उत्सव की तरह मनाया जा रहा है साढ़े चार साल योगी सरकार के।
जी
अब ग्यारह बजे जो समय दिया गया था उसके अनुसार जो मंत्री हैं, विधायक हैं।
बिल्कुल रूबी, लेकिन देखिए अब अब विधानसभा चुनाव में यूपी के काफी कम समय बचा है। ऐसे में अब कुछ महीने पहले ये रिपोर्ट कार्ड पेश किया जा रहा है, काफी महत्वपूर्ण ये रिपोर्ट कार्ड हो सकता है क्योंकि देखिए अगर जनता कहें तो काफी नाराज बीजेपी सरकार से है, चाहे वो कोरोना काल के समय से हो या फिर अगर किसानों की बात कर ली जाए तो किसान भी नाराज है सरकार से। तो ऐसे में ये रिपोर्ट कार्ड जो सरकार पेश कर रही है इसे काफी महत्वपूर्ण भी माना जा रहा है।
जी बिल्कुल पारुल, क्योंकि पहले से भी ये कयास लगाया जा रहा था कि जो रिपोर्ट कार्ड तैयार किया गया, यानी कि अब जो तैयारियां होंगी वो रिपोर्ट कार्ड के ही आधार पे की जाएगी।
जी।
यानी कि जो बाईस का चुनाव होगा खासतौर से उन सभी विधायकों के लिए भी एक चुनौती जरूर होगी, क्योंकि रिपोर्ट कार्ड तैयार हो रहा है और रिपोर्ट कार्ड में जो खरा उतरेगा उसी को पार्टी की तरफ से फिर से बुलावा मिलेगा। दूसरी बात, आज जो कार्यक्रम के साथ साथ अब योगी जो है अयोध्या भी जाएंगे, रामलला के दर्शन भी करेंगे, उनकी पूजा वहाँ पे तैयार की गई है, वहाँ पे वो पूजा वूजा भी करेंगे, पिछड़े वर्ग समिति की बैठक भी करेंगे और अयोध्या से लगभग साढ़े तीन बजे पिछड़ा वर्ग की बैठक में शामिल होंगे।
जी।
और उसके बाद बता दूं साढ़े पांच बजे बनारस भी जाएंगे और वहां पे जो एस सी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष कार्यकारिणी है उसमें भी वो बैठक में शामिल होंगे।
जी
कुल मिला के देखा यही जा रहा है कि योगी जो है अब पूरे आज के जो दिन है उसको पूरी तरीके से उन्होंने डिवाइड कर रखा है और लखनऊ से शुरुआत कर रहे हैं। खासतौर से साढ़े चार साल कंप्लीट होने के बाद यहाँ की जो उपलब्धियां वो गिना के सीधा रामलला के दर्शन करेंगे, उसके बाद सीधा बनारस की तरफ कूच करेंगे। और ऐसे में विधायकों का जो रिपोर्ट कार्ड है
बिल्कुल बिल्कुल रूबी, और सी एम खुद जो है वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करेंगे, उनके साथ और कौन कौन शामिल होने वाला है?
पारुल, उनके साथ जो भी डिप्टी सी एम है और उसके साथ साथ यहाँ के जो तमाम इनके जो विधायक हैं, मंत्री हैं, इनके जितने भी सदस्य हैं, काफी बड़ा आयोजन है क्योंकि सबका विकास करके उन्होंने जगह जगह पे होर्डिंग भी लगवाया रखा है।
जी।
और साढ़े चार साल की खास तौर से जो उपलब्धियां हैं उन सब चीजों को खास तौर से पॉइंट कर करके नोट करवाया गया है कि साढ़े चार साल में योगी सरकार ने खास कार्यक्रम क्या किए हैं। दूसरे साथ ही साथ इन्होंने यहाँ के जो कार्यक्रम है इसके साथ अयोध्या का कार्यक्रम भी इन्होंने इसी तौर पे ही लगवाया है कि वहां पे भी पहुंचेंगे, रामलला दर्शन के बाद वहां पे लोगों के साथ बैठक करेंगे। यानी कि जो इनकी बैठकें हैं वो लगातार है।
जी
बनारस की भी इनकी बैठक है वो भी इनके साथ साढ़े पांच बजे की समय सीमा बताई गई है।
यानी कि अलग अलग जिलों में जाकर आज सी एम योगी आदित्यनाथ खुद जनता से रूबरू होंगे और जनता को कामकाज का रिपोर्ट कार्ड जो है वो पेश करेंगे।
जी बिल्कुल पारुल, आज इन्होंने खुद ये प्रोग्राम को इसीलिए ही किया गया है, खासतौर से जो संडे है यानी कि छुट्टी का दिन होता है, ज्यादा से ज्यादा लोग इकट्ठा हो सकते हैं। और जो लोक भवन का जो प्रोग्राम है यहाँ पे इनके तमाम अधिकारी और इनके विधायक मंत्रिमंडल के सारे लोग पहुंचेंगे। अब विधायक के जो रिपोर्ट कार्ड की बात कही जा रही है उसमें ये इसमें साफ ये दिखता है कि जो विधायकों को उन विधायकों को खास आमंत्रण भी दिया गया है कि आप लोग कार्यक्रम में समय से पहुंच जाइए, शिरकत करिए। यानी कि कयास यही लगाया जाए जो रिपोर्ट है वो विधायकों की लगभग तैयार हो चुकी है और नंबर वन पे जो विधायक रहेंगे उनको पार्टी की तरफ से बुलावा मिल जाएगा।
जी
यानी कि जो बाईस की जो डगर होगी उनके लिए काफी टफ नहीं होगी।
जी बिल्कुल रूबी, चलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो आज बीजेपी अपना रिपोर्ट कार्ड पेश करने वाली है। यूपी में साढ़े चार साल के कार्यकाल का बीजेपी आज रिपोर्ट कार्ड पेश करेगी, जनता तक अपने कामकाज को पहुंचाएगी कि साढ़े चार साल पे सरकार ने किस तरह से क्या क्या काम किया है, क्या क्या उनकी उपलब्धियां रही हैं। ये तमाम चीजें हैं जो आज बीजेपी जनता के सामने पेश करने वाली है। पंजाब प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू के साथ लंबे समय तक चली तनातनी के बाद अमरिंदर सिंह ने शनिवार को मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। अमरिंदर के इस्तीफे के बाद से पंजाब का नया मुख्यमंत्री चुनने के लिए ग्यारह बजे से बता दें पंजाब कांग्रेस भवन में पार्टी विधायकों की बैठक चल रही है और इस मीटिंग में सी एम के चेहरे का ऐलान भी संभव है। इससे पहले बता दें दिल्ली में भी देर रात तक राहुल गांधी के घर पर बैठक चली थी। ऐसे में कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल और अंबिका सोनी इस बैठक में शामिल रहे थे। वहीं नए विधायक दल के नेता के तौर पर सिद्धू के अलावा कांग्रेस पंजाब की इकाई के पूर्व अध्यक्ष सुनील जाखड़, पूर्व मंत्री सुखजिंदर सिंह रंधावा, तृप्त राजिंदर सिंह बाजवा और राज्यसभा सदस्य प्रताप सिंह बाजवा के नाम चर्चा में रहे हैं। हालांकि सुनील जाखड़ के नाम पर कई विधायकों ने ऐतराज भी जताया है। इन नामों के अलावा पूर्व केंद्रीय मंत्री अंबिका सोनी, ब्रह्म मोहिंद्रा, विजय इंदर सिंगला, पंजाब कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष कुलजीत सिंह नागरा के नाम की भी चर्चा चल रही है। ऐसे में कांग्रेस सूत्रों का कहना है कि अगर पार्टी आलाकमान सिद्धू को मुख्यमंत्री बनाने का फैसला करता है तो फिर उनके साथ हिंदू और दलित समुदाय से दो उप मुख्यमंत्री या फिर इनमें से एक समुदाय का नेता उप मुख्यमंत्री और दूसरे समुदाय का नेता प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष बनाया जा सकता है। वहीं दूसरी तरफ अमरिंदर सिंह ने सिद्धू के नाम कड़ा विरोध करते हुए उन पर पाकिस्तान के साथ संबंध रखने का आरोप भी लगाया और कहा कि उनके मुख्यमंत्री बनने से पंजाब का बेड़ा गर्क हो जाएगा। तो यानी कि कैप्टन अमरिंदर के इस्तीफा देने के बाद आज विधायक दल की बैठक पंजाब में चल रही है और ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि अब से कुछ ही देर बाद पंजाब के नए मुख्यमंत्री के चेहरे का ऐलान हो सकता है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आज अयोध्या दौरा है। बता दें अयोध्या पहुंचकर सी एम रामलला के दर्शन करेंगे और उसके बाद पिछड़ा वर्ग समिति की बैठक भी करेंगे। बता दें जो अयोध्या में साढ़े तीन बजे पिछड़ा वर्ग की बैठक होनी है और उसके बाद सी एम योगी आदित्यनाथ शाम साढ़े पांच बजे वहां से वाराणसी के लिए रवाना हो जाएंगे। ऐसे में एस सी मोर्चा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की वहां पर बैठक होगी और बैठक को संबोधित भी मुख्यमंत्री करेंगे। तो यानी कि आज दो दौरे हैं उनके, एक अयोध्या का और दूसरा शाम को ही वो वाराणसी पहुंचेंगे, जहां पर दोनों ही जगह वो बैठकें करेंगे और उनमें शामिल होंगे। ऐसे में आज अयोध्या पहुंचकर रामलला के दर्शन भी योगी आदित्यनाथ करेंगे।
देश में कोरोना मामले एक दिन में एक बार फिर से तीस हजार से ज्यादा बढ़े हैं। हालांकि पिछले दिन कम मामले आए थे। ऐसे में रविवार सुबह यानी कि आज स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से ताजा आंकड़े जारी किए गए थे। मंत्रालय के अनुसार पिछले चौबीस घंटों में तीस हजार सात सौ तिहत्तर नए कोरोना मामले सामने आए, जबकि तीन सौ नौ कोरोना संक्रमितों की जान चली गई है। जबकि बता दें अड़तीस हजार नौ सौ पैंतालीस लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं, यानी कि आठ हजार चार सौ इक्यासी एक्टिव केस कम हो गए हैं। वही बता दें कोरोना के पिछले सात दिनों का आंकड़ा क्या रहा है वो आपको बता दें। बारह सितंबर की बात करें तो सत्ताईस हजार से ज्यादा मामले सामने आए थे। तेरह सितंबर को पच्चीस हजार से ज्यादा, चौदह सितंबर को सत्ताईस हजार से ज्यादा, पंद्रह सितंबर को तीस हजार से ज्यादा, ऐसे में सोलह सितंबर को भी चौंतीस हजार से ज्यादा मामले सामने आए थे और सत्रह सितंबर को पैंतीस हजार। वहीं अठारह सितंबर यानी कि कल बात कर ली जाए तो कल तीस हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं। वहीं देश में कोरोना संक्रमण की रफ्तार जो है स्थिति काफी ठीक नहीं है। कोरोना महामारी की शुरुआत से लेकर अब तक कुल तीन करोड़ तैंतीस लाख इक्यासी हजार लोग संक्रमित हुए हैं और इनमें से चार लाख चौवालीस हजार दो सौ अड़तालीस लोगों की मौत हो चुकी है। लेकिन अच्छी बात यह है कि अब तक तीन करोड़ चौंतीस लाख अड़तालीस हजार लोग ठीक भी हो चुके हैं। ऐसे में देश में कोरोना एक्टिव केस की संख्या चार लाख से कम हो गई है, जबकि कुल तीन लाख पैंतीस हजार एक सौ अट्ठावन लोग अभी भी कोरोना वायरस से संक्रमित हैं, जिनका इलाज चल रहा है। वहीं आपको बता दें कि कोरोना के मामले में उतार चढ़ाव वो साफ तौर पर देखा जा सकता है। कभी मामले बढ़ रहे हैं तो कभी कम हो रहे हैं, लेकिन ऐसे में केरल में मामले जिस तरह से बढ़ रहे थे लेकिन उसमें अब कमी देखी जा रही है। केरल में शनिवार को संक्रमण के नए मामलों में गिरावट देखने के लिए मिली और संक्रमण के वहां पर उन्नीस हजार तीन सौ बावन नए केस सामने आने के साथ ही कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर चवालीस लाख अठासी हजार आठ सौ चालीस हो गई है। वहीं एक सौ तिरालीस मरीजों की मौत के बाद मृतकों की संख्या बढ़कर तेईस हजार चार सौ उनतालीस हो गई है। ऐसे में राज्य को में शुक्रवार को संक्रमण के तेईस हजार दो सौ साठ नए मामले सामने आए थे, यानी कि साफ तौर पर कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव देखा जा सकता है। गणेश उत्सव का आज आखिरी दिन है। जी हां, आज बप्पा के मूर्ति विसर्जन किया जाएगा। गणपति विसर्जन के पहले मुंबई पुलिस ने पूरे शहर की सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी है। बता दें मुंबई पुलिस विसर्जन के पहले हाई अलर्ट पर है और हाल ही में पकड़े गए संदिग्ध आतंकवादियों की घटना के बाद से महानगर में सुरक्षा व्यवस्था और ज्यादा बढ़ा दी गई है। इसकी जानकारी मुंबई पुलिस के अधिकारी ने दी है और कल ही मुंबई पुलिस के आतंकवाद निरोधक दस्ते ने दिल्ली पुलिस द्वारा पकड़े और पर्दाफाश किए गए आतंकवादी षड्यंत्र के सिलसिले में एक व्यक्ति को भी गिरफ्तार किया था।
ऐसे में गणेश चतुर्थी और गणेश उत्सव के दस दिन के बाद आज बप्पा की विदाई होगी और उनकी प्रतिमा का विसर्जन किया जाएगा। बप्पा की प्रतिमा के विसर्जन के साथ ही दस दिन चलने वाले गणेश उत्सव का आज समापन हो जाएगा। ऐसे में कोरोना महामारी की वजह से इस साल गणेश उत्सव का रंग हर साल की तरह नहीं रहा। कोरोना के प्रसार के खतरे को देखते हुए बप्पा की विदाई में निकालने वाले जुलूस पर भी रोक लगा दी गई है। ऐसे में मुंबई पुलिस के प्रवक्ता और उपायुक्त एस चैतन्य ने शनिवार को बताया कि अहम प्रतिष्ठानों के आसपास सुरक्षा बढ़ा दी गई है। उन्होंने ये भी जानकारी दी कि संवेदनशील क्षेत्र में पुलिस के गश्ती के अलावा गणेश विसर्जन वाले स्थान पर भी पुलिस की भारी तैनाती रहेगी। साथ ही मुंबई पुलिस किसी भी तरह के आपातकालीन स्थिति से निपटने के लिए अतिरिक्त रोशनी, क्रेन, गोताखोर, एम्बुलेंस और दमकल गाड़ियों के इंतजाम पहले से ही कर चुकी है। और इसके अलावा सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए स्टेट रिजर्व पुलिस फोर्स की तीन कंपनियां, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की एक कंपनी, पाँच सौ होमगार्ड और दो सौ पचहत्तर कांस्टेबल्स की तैनाती शहर में कर दी गई है। बिजनौर में पंजाब नेशनल बैंक के मुख्य शाखा द्वारा जिला अस्पताल में कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए पी एन बी ब्रांच की तरफ से अस्पताल को चिकित्सकीय उपहार उपकरण के अंतर्गत चार आई सी you bed दिए गए हैं। इस कार्यक्रम के तहत बैंक के मुरादाबाद मंडल प्रमुख अभय कुमार ने बताया कि समय समय पर पंजाब नेशनल बैंक द्वारा शहरी और ग्रामीणों के लिए मदद के उद्देश्य से सामाजिक काम भी बैंक द्वारा किए जाते हैं और पता चला था कि कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए अस्पताल में आई सी you bed की कमी आई है और उस कमी को दूर करते हुए पंजाब नेशनल बैंक की मुख्य शाखा द्वारा जिला अस्पताल को चार आई सी you bed सौंप दिए गए हैं। आगे भी बैंक द्वारा समाज हित में लोगों की जान बचाने के लिए अन्य माध्यमों से सहायता की जाती रहेगी। इस मौके पर लीड बैंक अधिकारी जोगेंद्र ग्रोवर सिंह, मुख्य चिकित्सा अधीक्षक, अस्पताल के डॉक्टर और स्टाफ भी मौजूद रहे।
पंजाब नेशनल बैंक अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत आज कोविड थर्ड वार्ड के लिए, जैसा सी एम ओ साहब ने हम लोगों को बताया कि कुछ चीज़ इक्विपमेंट्स की थोड़ी सी कमी है, हमारे अग्रगणी जिला प्रबंधक ने इनका चार बेड जो आई सी you bed होता है, कोविड बेड, उसको प्रदान किए हैं। इसी मकसद से प्रदान किए हैं कि जो हमारे गांव के आदमी आ रहे हैं उनकी सुव्यवस्थित इलाज ये लोग कर पाए, ताकि इनकी एफिशिएंसी से आदमी का इलाज हो और आदमी सही सुकल होकर जाए। पंजाब नेशनल बैंक ग्रामीण प्रवेश में भी बहुत पहल बनाए हुए है। ये हमारी व्यवसायिक के साथ साथ ये हमारी सामाजिक दायित्व का निर्वहन कर रहा है और अपने ग्रामीण और शहरी या अर्ध शहरी सभी तबके के आदमी के साथ जोड़ के हम जो हमारे लोकल आदमी को मदद करने के लिए हमने इस तरह की पहल की है।
वहीं बाराबंकी जिले में आवारा पशुओं की सुरक्षा और देखरेख के लिए बनाई गई गौशालाएं अव्यवस्था की भेंट चढ़ गई हैं। इसके चलते ही बीते दो दिनों में हुई मूसलाधार बारिश से बाराबंकी की एक गौशाला में दो दर्जन से ज्यादा गौवंशों की मौत होने का दावा किया जा रहा है। वहीं इसमें चौंकाने वाली बात ये रही कि इसकी जानकारी भी किसी अधिकारी को नहीं हुई। वहीं बारिश थमने के बाद जब ग्रामीणों ने इसकी शिकायत की तो प्रशासन मामले की लीपापोती में जुट गया है। ऐसे में प्रशासन की तरफ से केवल आठ गौवंशों की मौत की बात कही जा रही है, जबकि इस घटना से जुड़ा एक वीडियो भी वायरल हुआ है जिसमें दो दर्जन से ज्यादा गौवंशों की मौत का दावा किया जा रहा है। वहीं इसे लेकर अब राजनीति भी तेज हो गई है। दरअसल सपा नेता अरविंद सिंह गोप ने जिला प्रशासन और प्रदेश सरकार से मांग की है कि इस घटना के लिए जिम्मेदार लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई हो। पूरा मामला बाराबंकी के त्रिवेदीगंज ब्लॉक में स्थित हसनपुर गौशाला से जुड़ा हुआ है। दरअसल प्रदेश के साथ ही बाराबंकी जिले में भी हुई मूसलाधार बारिश के चलते गौशाला परिसर में काफी पानी भर गया था। दूषित पानी के बीच खड़े सैकड़ों गाय, सांड और बछड़ा और चारों ओर पानी पीने और इलाज की कमी से मरते रहे और गौशाला प्रभारी से लेकर पंचायत के प्रधान तक ने इसकी सुध नहीं ली। वहीं बारिश थमने के बाद जब सारा हसनपुर गौशाला में मरे पड़े पशुओं को ग्रामीणों ने देखा तो उनकी आंखें नम हो गई। वहीं ग्रामीणों के विरोध करने पर मौके पर पहुंचे अधिकारियों ने गौवंशों के शवों को गौशाला से हटवा दिया है।
पिछले दो दिनों की बरसात में गरीब किसान का काफ़ी नुकसान हुआ है, फसलों का भी नुकसान हुआ है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हम सबके नेता अखिलेश जी के निर्देश पे पार्टी के कार्यकर्ता हर जगह पहुंचे हैं, लेकिन त्रिवेदी जो हसनपुर गांव की घटना है वो काफ़ी दुखद और बिल्कुल दिल को झकझोर देने वाली घटना है। बड़े अफसोस की बात है, ये सरकार जो बड़े बड़े दावे करती है और गाय के ऊपर भी बड़े बड़े भाषण देती है। गाय की हम पूजा करते हैं, गाय का हम सम्मान करते हैं। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब गाय का सम्मान करते हैं। लोग कहते हैं गाय हमारी माता है। अभी तक जो रिपोर्ट मिली है बीस की संख्या भी प्राप्त हुई है। समाजवादी पार्टी के पूर्व विधायक मगन रावत और पार्टी के नेता मौके पे पहुंचे हैं।
तो बाराबंकी का ये पूरा मामला है जहां पर गौशाला में दर्जनों गौवंशों की मौत हो गई है। ऐसे में अब इस पूरे मामले पर राजनीति भी की जा रही है। हालांकि गौशाला के जो प्रबंधन है उनकी तरफ से आ, कुछ गायों की मौत की जानकारी दी जा रही है, लेकिन असल में दावा किया जा रहा है कि दर्जनों गौवंशों की मौत यहां पर हुई है। हालांकि देखिए, यूपी में पिछले कई दिनों से अलग अलग जिलों में मूसलाधार बारिश हो रही है। इसी वजह से गौशाला में पानी भर गया था, जिसकी वजह से इन गायों को खाना पीना समय से नहीं मिला, पानी समय से नहीं मिला, जिसकी वजह से कई गायों की मौत हो चुकी है। हालांकि अब इस पूरे मामले पर राजनीति भी की जा रही है। चलिए ज्यादा जानकारी के साथ बाराबंकी से हमारे संवाददाता रविंद्र पटेल हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रविंद्र, जिस तरह से दावा किया जा रहा है कि दो दर्जन से ज्यादा गायों की जान जा चुकी है, लेकिन गौशाला की तरफ से जानकारी दी गई है कि कुछ ही गाय की मौत हुई है, आखिर संख्या कितनी है जितनी गायों की मौत हुई है?
देखिए पारुल, News World India ने कल ही इस खबर को प्रमुखता से दिखाया था और यहाँ पूरी जानकारी दी थी।
जी
News World India की टीम ने अगल बगल के लोग जो हैं, जो बस्ती के लोग हैं, उनसे भी जानकारी की थी और ये जानकारी निकलकर सामने आई थी कि यहाँ पर दो दर्जन गायों की मौत हुई है।
जी
जो वीडियो में व्यक्ति बना रहा है, जो वीडियो व्यक्ति बना रहा है, उसने गिनती करके पुष्टि भी की थी।
जी
फिलहाल कहीं ना कहीं बड़ी लापरवाही है, जिसके चलते जो अधिकारी हैं, कर्मचारी हों, वो जरूर इस पर कहीं ना कहीं पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वीडियो वायरल हो रहा है, इस पर राजनीति भी गर्म हो चुकी है।
जी
बीजेपी जो ये सपा के पूर्व मंत्री अरविंद सिंह गोप हैं, इन्होंने News World India को बताया है कि ऐसे लापरवाह अधिकारियों पर कार्रवाई करनी चाहिए। बीजेपी जो है बड़ी बड़ी बातें करती है, लेकिन धरातल पर वो बातें साबित नहीं होती, तो कहीं ना कहीं लापरवाही है, इस पर पर्दा डालने की पारुल कोशिश की जा रही है।
बिल्कुल रविंद्र, लेकिन देखिए खुद मुख्यमंत्री गौशालाओं के लिए अच्छी व्यवस्था की बात करते हैं, प्रशासन से भी लगातार वो बातचीत करते हैं कि गौशाला में गायों को अच्छी सुविधा दी जाए, लेकिन फिर भी उसके बाद ये लापरवाही क्यों की जाती है?
देखिए पारुल, ये जानवर होते हैं, किसी से न कहने जाएंगे न किसी से कोई आपत्ति होगी, और ये बेजुबान जानवर होते हैं।
जी
इनके साथ जो भी बंदरबाट कर लो, किसी को जानकारी नहीं होगी। ऐसी खबरें जब सामने आती हैं तब हड़कंप जरूर मचता है, क्योंकि ये बात सार्वजनिक हो जाती है और इस पर विपक्ष भी निशाना साधने लगता है।
बिल्कुल रविंद्र, लेकिन खबरें सामने आने से हड़कंप जरूर मचता है, लेकिन कार्रवाई फिर भी उसके बाद नहीं की जाती, क्योंकि देखिए ये कोई पहली गौशाला नहीं है जहां पर इतनी गायों की जान गई हो। इससे पहले भी यूपी में तमाम जगह से ऐसी खबरें सामने आती रहती हैं, ऐसी जानकारी मिलती रहती है कि किसी गौशाला में कितनी गायों की जान गई, किसी में कितनी की गई, लेकिन फिर भी उसके बाद कार्रवाई क्यों नहीं की जाती?
देखिए पारुल, इसमें कहीं ना कहीं जो है जिला प्रशासन की लापरवाही माना जाएगा, क्योंकि लगातार ये जो खबरें आती हैं उस पर सख्त कार्रवाई की जरूरत होती है। सख्त कार्रवाई हो, दिशा निर्देश जारी हो, ताकि वो सीख बने और आगे ऐसी कार्रवाई दिक्कतें ना सामने आए, ऐसी आगे से कोई परेशानी ना सामने आए।
जी
तो कहीं ना कहीं लापरवाही जरूर है, उच्च अधिकारी भी इस पर कोई विशेष ध्यान नहीं देते हैं, क्योंकि गाय पर तो रात।
जी चलिए रविंद्र, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो बाराबंकी का ये पूरा मामला है जहां पर बीते कई दिनों से मूसलाधार बारिश होने की वजह से गौशाला में दर्जनों गौवंशों की मौत पर अब राजनीति भी हो रही है। हालांकि दावा किया जा रहा है कि गौशाला में दर्जनों मौत हुई है गायों की, लेकिन ऐसे में गौशाला की तरफ से जानकारी दी जा रही है उसमें कुछ मौतों को ही दिखाया जा रहा है।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.